राजस्थान की राजनीती में जिस तरीके से सचिन पाइलेट का वर्चस्व बढ़ता जा रहा है उसको देखकर लगता है कि सिर्फ राजस्थान में ही नहीं पूरे देश में सचिन पाइलेट जो है कॉंग्रेस के सिर्मोर बनते जा रहा है क्या है वो बयान आपको बताएंगे विस्तार से बने रहीगा मायर सताकरी तक नमस्कार मेरा नाम रिशव है और आप देख रहे हैं समवाल भारत का भारत के लिए राजस्थान में जिस उपचुनाओं होने वाला है इसमें सचिन पाइलेट काफी जो है एक्टिव दिखाई दे रहे हैं इस बीच हमने सदन में देखा कि राहूल गांधी और अनुराव ठाकुर की नोग जोग देखने को मिली जिसको लेकर सचिन पाइलेट ने भी अब बयान दिया है कि आप सिर्फ सदन में नोग जोग करने के लिए कहते हैं विपक्षियों पे सिर्फ तंज कसने के लिए आते हैं आपने जो वादे किये थे उस पर भी बात होनी चाहिए जिस तरीके से दो महीने में रेल हादसे हु उसको लेकर आपकी कोई कारवाई नहीं हुई मेसपी का वादा किया आपने उस पर कोई कारवाई नहीं की गई आपने यूआ जो बेरोजगार है उनको रोजगार देने का वादा किया तो उस पर कोई कारवाई नहीं हुई जुमला था, सिर्फ चुनाव जीतने के लिए, तो क्या ये जुमले सिर्फ चुनाव में ही किये जाते हैं, आप अपने वादे को लेकर उसको पूरा कप करेंगे, ये जन्ता की बीचा के ये बताते क्यों नहीं है, प्रधान मंत्री जी क्यों नहीं बताते हैं, इसको लेकर कार को जो है तंज कसा है और कहा है कि इस पर जवाब देना चाहिए जनता जवाब मांगती है खेर जब अनुराब ठाकूर और जो है राहूल गांदी की नोग जोख हुई उसमें हमने देखा कि तमाम बड़े नेता जो डेल मंत्री अश्मनी वैशनों को घिरती हुए नजर आ काली पिटवाते हो इसको लेकर क्या आपको थोड़ी भी लज्जा आई उस समय आपने जवाब क्यों नहीं दिया कि चाहे एक मौत हो चाहे ग्यारा मौत हो उस पर जवाब सरकार को देना चाहिए था पर आज तक सरकार का कोई जवाब नहीं आया इस तरीके से सरकार चलेग इसको लेकर फिर उन्होंने कहा कि अभी जो जो लोग कॉंग्रेस पार्टी को छोड़ कर दूसरे पार्टी में शामिल हुए हैं उनको भी कॉंग्रेस में आना पड़ेगा क्योंकि भविश कॉंग्रेस का आने वाला उज्वल है इसको लेकर उन्होंने बयान दिया और कहा कि चाहे जो नेता अभी हमने देखा कि कुछ नेता ऐसे हैं जो पहले तो कॉंग्रेस में थे फिर वो इस्तीफा देते हैं फिर बीजेपी में जाते हैं फिर बीजेपी से भी इस्तीफा देते हैं अब खबरें ये आ रही हैं कि वो फिर से जो है Congress में शामिल होने वाले हैं जिसको लेकर किसी का बिना किसी का नाम लिए सचिन पाइलेट ने कहा है कि जिस तरीके से नेता हमें छोड़ कर गए थे अब फिर उनको यहीं वापस आना पड़ेगा क्योंकि BJP में नेताओं की जिस तरीके से दुर्दशा होती है वो हम सब ने देखा है किसी से छुपा नहीं है यही कारण है कि जो नेता यहां से जो हट कर दूसरे पार्टी में जाते हैं वो फिर इसी पार्टी में आ जाते हैं यही सबसे बड़ा कारण है पर इसके लामा जो मुद्दे हैं हम सदन में किस लिए जाते हैं मैं जनता किस लिए चुनके बेचती है क्या इसलिए कि हम जाती पर बात करें हम एक दूसरे पार आरोप प्रत्या रोप करें या इसलिए कि जो मुद्दे हैं वहां के उन पर बात क उस वहाँ पर पानी ERCP का मुद्दा बड़ा मुद्दा है इस मुद्दे का जवाब कौन देगा इसको सुल्जाएगा कौन ये इसकी जिम्मेदारी किसकी है चाहे राजस्थान में हम भजनलाल सरकार को देखे हैं चाहे केंद्र में मोधी सरकार को देखे हैं क्या ये जो सारे किया जाता है वो जुमला ही है तो फिर vote की साधार पे आपको मिलेगा आप एक पंच वर्सी में तो जो है जुमला जो वादे पूरे करते उसको जुमला कहकर vote पा सकते हो लेकिन अगली पंच वर्सी में क्या होगा अगले पांच साल में आप आओगे क्या अगर ऐसे ही जुमला चलता रहा तो देश का विकास कैसे होगा हम विदेशों में जाते हैं और अपने देश का डंका पीटते हैं कि हमारे देश में ये हो रहा है G20 सम्मेलन हुआ पर देश की जो आर्थिक स्थिती है उन्होंने जो है 80 करोड लोगों को जो राशन दिया जा रहा है उसमें भी बात की कि आप कहते हो कि हम विक्सित देश होने वाले हैं पर उसी देश में आपको 80 करोड लोगों को राशन देना पड़ रहा है हलाकि ये कहीं से बुरी बात न युवाओं के मुद्दे को उठाएंगे और सरकार से इसकी मांग करेंगे कि प्रधान मंत्री जी को खुद आके इसका जवाब देना चाहिए। पाइलेट को बात अलग बनाती है कि वो जिस तरीके से शाली निता से नजर आते हैं वो बेहद सबको पसंद आती है यही कारण है कि सिर्फ राजस्थान में ने पुरे देश में सचिन पाइलेट की पॉपुलरिटी बढ़ती जा रही है। खर इस मुद्दे पर आपकी क्या आये हैं हमें कॉमेंट में जरूर बताईए और देखते रहे हैं समबाद भारत का भारत के लिए।